जिस चुनाव में ना धारा 370 है ना अलग जंडा है पहली बार एक देश में दो विदान, दो निसान, दो प्रदान नहीं चलेंगे अब मोदी जी ने 5 अगस्त 2019 को दो विदान, दो प्रदान, दो निसान समाप्त कर दिये हैं आजादी के बाद पहली बार, जमु कस्मीर में एक ऐसा चुनाव होने जा रहा है, जिस चुनाव में ना धारा 370 है, ना अलग जंडा है पहली बार हमारे अध्यक्स समाप्रसाद जी ने कहा था कि एक देश में दो विदान, दो निसान, दो प्रदान नहीं चलेंगे और समाप्रसाद जी ने इसके लिए अपनी जान दे दी थी, और आज मैं कह कर जाता हूं, अब मोदी जी ने 5 अगस्त 2019 को दो भिदान दो प्रदान दो निसान समाप्र कर दिये हैं समाप्रसाद वायन कहीं और एंसे एंसी और राहूल बाबा जानते हो ना राहूल बाबा को कि एन्सी और राहुल बाबा कहते हैं हम दारा 370 वापीस लाएंगे कि कस्मीर का जंडा वापीस लाएंगे कि मैं इस मंच पर से कह देता हूं कि चनेनी वालो मैं इस मंच से राहुल बाबा को कहना चाहता हूं राहुल बाबा आप क्या आपकी तीन पिड़ी की ताकत नहीं है 370 को वापीस लाएंगे भायो वे नो एक कॉंग्रेस एन्सी पिड़ीपी ने एक पूरे जम्मु कस्मीर को आतांक में जोकने का काम किया चालीस चालीस साल तक आतंकवाद चला चालीस अजार लोग मारे गए यह पैंतीस चालीस साल में तीन अजार दीन करफ्यू रहा हरोज यह पाक प्रेरी तातंकवादी बम दमाका और घोलियां चलाते थे मोदी जी की सरकाराई धारा तिन सो सत्तर गई ना पत्थर बाजी हो रही है ना बम दमाके ना घोलिया चलाते अरे लोग एंसी पीड़ीपी कॉंग्रेस फिर से जम्मु कस्मीर में आतंकवाद लाना चाहते हैं मैं बता कर जाता हूं उमर अब्दुलाह आपकी जो इच्छा हो आतंकवाद को हम पाताल तक गहरा दफन करकर ही दम लें किसी की तकत नहीं है जम्मु कस्मीर में अब आतंकवाद फिर से आए केंद्र में हमारे प्रियनेटा नरेंद्र मोदी की सरकार है नरेंद्र मोदी